ऑलराइट गाइस, सो हमने ये जो हमारा फोरम वाली वेबसाइट है उसको काफ़ी हमने आगे तक बढ़ाया और यहाँ पर मैं एक चीज़ को एड्रेस करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि इन्हांसमेंट की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है आप लोग की तरफ से iDiscuss में। तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या, अगर आप लोगों ने अभी तक ये वीडियो देखे हैं सारे iDiscuss के तो आपको पता है iDiscuss कहाँ तक हमने पहुँचाया है, लेकिन मैं भी यहाँ पर करने के वाला हूँ कि iDiscuss को डेवलपमेंट को रोक दूंगा यहीं पर। और मेरे हिसाब से मैंने बेसिक सारी चीज़ें आप लोगों को बता दी। हम लोग यहाँ पर इस PHP की सीरीज़ में हमारा जो मकसद है वो एक प्रोडक्ट बनाना नहीं है, हम लोग कोई कंपनी खड़ी नहीं कर रहे हैं कि हम सारे फीचर्स इंप्लीमेंट करें, बल्कि मकसद PHP tutorials in Hindi playlist का ये है कि आप लोगों को PHP अच्छे से सिखा दे। वेरिएबल से स्टार्ट किया, बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करके हमने ये पूरा इतना बड़ा एक फोरम बना लिया और डेफिनेटली आप लोग इसको प्रोडक्शन में लगा सकते हो, प्रोडक्शन में आप इसको डाल सकते हो और काफ़ी अच्छा चलेगा भी। और यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने अबाउट के अंदर कुछ नहीं डाला, कॉन्टैक्ट के अंदर कुछ नहीं डाला, बहुत अच्छे से नहीं बनाया, डेटाबेस में टेबल नहीं बनाई, स्टोर नहीं कराया। तो ये मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें आप लोगों को ऑलरेडी बता दी हैं और चीज़ें रिपीट हो जाएंगी अगर मैंने इसको बार बार किया तो। मैं जो कोर्स है उसको short and to the point रखना चाहता हूँ, बाकी के कॉन्सेप्ट्स को कवर करना चाहता हूँ। मेरे हिसाब से हमने काफ़ी काम इसमें किया, लेकिन मुझे आप लोगों के कुछ कमेंट्स मिले देखने को जिसमें आप लोगों ने बोला कि यार ये तो किया ही नहीं, वो तो किया ही नहीं। तो अगर ऐसी बात है तो फिर मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ कि अगर आप ये बोलोगे ये तो किया नहीं, तो ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें जो नहीं की हैं और डेफिनेटली आप कुछ भी बना लो और बड़े बड़ी जो कंपनीज़ हैं, बिलियन डॉलर कंपनीज़ हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो उन्होंने भी नहीं करी हैं अभी और वो भी करेंगे मे भी आज आज से दो तीन साल के बाद उनका प्लान है, तो चीज़ें मिस हो जाएंगी। बट मेरा इस playlist के थ्रू प्लान सिर्फ इतना है कि आपको अच्छे से PHP सिखा दूँ, ठीक है। विद that said, मैं यहाँ पर आप लोगों को कुछ इन्हांसमेंट्स जो कि आप लोगों के मैंने कमेंट जितने पढ़े उसके हिसाब से मुझे जो मालूम है मैं आपको बताता हूँ क्या क्या इन्हांसमेंट्स यहाँ पर किए जा सकते हैं। सबसे पहले जो एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट आ रही है वो ये आ रही है कि जो क्वेश्चंस होंगे वो दस बीस तो नहीं होंगे, और दस बीस नहीं होंगे तो डेफिनेटली आपको पेजिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी। पेजिंग करने के लिए jQuery में बहुत सारी लाइब्रेरीज आती हैं, ठीक है, जहाँ तो आप उनको यूज़ कर सकते हो। अब देखो ये कितने हैं यहाँ पर, एक दो तीन चार, मान लिया ये पच्चीस है, मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, मैं गिन नहीं रहा हूँ बैठ के। अगर ये पच्चीस है यहाँ पर और अगर ये ढाई सौ होते तो शायद पेज स्क्रॉल आप करते रह जाते और वो बहुत ही गंदा यूज़र एक्सपीरियंस होता। तो रादर आप लोग क्या चाहेंगे, एक प्रीवियस और नेक्स्ट बटन यहाँ पर चाहेंगे। तो आप उसको कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, मैं आप लोगों को एक बहुत ही हाई लेवल आइडिया दूंगा और बाकी जो इंप्लीमेंटेशन है मेरे हिसाब से इतना मैंने करा रखा है कि आप लोग उसको खुद से इंप्लीमेंट कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप दो बटन बनाना, एक प्रीवियस का बनाना, एक नेक्स्ट का बनाना, ठीक है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर जैसे cat I D is equal to one मैंने एक दिया है पैरामीटर, आप यहाँ पर and page is equal to two कर देना, ठीक है। And page is equal to two करोगे तो ये जो page is equal to two है ये आपके इस पेज को पास हो जाएगा thread list dot P H P को।
अब आप क्या कर सकते हो, आप सिर्फ वही वाले क्वेश्चंस को या फिर सिर्फ वही वाले आपके जो यहाँ पर क्वेश्चंस हैं उनको फेच कर सकते हो माई सीक्वल से। जो जैसे मान लो आप एक पेज पे दस रिजल्ट्स कर रहे हो आप, ठीक है, डिस्प्ले, तो मान लो आप सीरियल नंबर वन से लेकर टेन तक पेज वन में दिखा रहे हो तो डेफिनेटली इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक आप लोग पेज नंबर टू पे दिखाओगे। तो आप इलेवन से लेकर सीरियल नंबर इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक सारे के सारे रिजल्ट्स आप लोग दिखा दोगे, ठीक है। और उसके बाद आप क्या करोगे, पेज नंबर थ्री पे कोई आता है तो आप ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी तक एंड सो ऑन। प्रीवियस कोई करता है तो आप उसको पेज नंबर थ्री पे ले जाओ। जैसे पेज नंबर टू है तो नेक्स्ट में आप कर दोगे ये same U R L and page is equal to, जैसे टू पर मैं थ्री करूँगा, नेक्स्ट टू का नेक्स्ट थ्री होगा और टू का प्रीवियस वन होगा, लेकिन वन का प्रीवियस कुछ नहीं होना चाहिए। तो आप वन का प्रीवियस पे अगर जाते हो तो वहाँ पर एक डिसेबल्ड बटन आ जाना चाहिए। अब डिसेबल्ड बटन हमारे पास यहाँ पर गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम के कंपोनेंट्स में, बटन्स में, इन सब uh, जो कंपोनेंट्स हैं इनको आप देखोगे जब तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर एक डिसेबल्ड बटन भी है, डिसेबल्ड स्टेट। हाँ ये देखो इस तरह से एक डिसेबल्ड स्टेट भी है, आप इस तरह का कर देना बटन को, ठीक है। और इसके लिए आपको सिर्फ यहाँ पर डिसेबल्ड लिखना है और आपका बटन जो है वो डिसेबल्ड हो जाता है। अब ये चीज़ तो हो गई, ये तो आप कर ही लोगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक और जो रिक्वेस्ट आई थी मेरे पास, तो I hope कि ये रिक्वेस्ट पूरी हो गई, इसको मैं और एड्रेस नहीं करूँगा। प्रीवियस नेक्स्ट करके आप पेज नंबर लगा लोगे और जितने भी आगे जाएंगे आपके पोस्ट वो आप लोग नेक्स्ट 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 करके कर सकते हो। अब जिन चीज़ के बारे में कोई ज़्यादा बात नहीं करेगा उसकी मैं बात करता हूँ कि क्या आपको जे क्वेरी के प्लगइन्स यूज़ करने चाहिए। देखो जे क्वेरी के प्लगइन्स अगर आप लोगों को दे रहे हैं सर्वर साइड फंक्शनैलिटी तो कर लो। अगर आपका फोरम सच में बड़ा होने वाला है और अगर उसको सौ डेढ़ सौ ढाई सौ लोग भी यूज़ कर रहे हैं और रोज़ के हिसाब से मान लो पचास साठ क्वेश्चन भी पोस्ट हो रहे हैं तो वो बहुत सारा डेटा होने वाला है अगले एक दो महीने में। ऐसे में आप लोगों को क्या करना होगा कि एक साथ सारा डेटा आप लोग ना मंगाएं। जैसे कि threadless डॉट पी एच पी में अभी मैंने वाइल लूप चला रखा है जो कि क्या करता है, एक साथ सारा डेटा पुल करके इस पेज पर डंप कर देता है। लेकिन अगर आपका ढाई हज़ार दो लाख, you never know कितना बड़ा होने वाला है डेटा आपका, इतने सारे अगर आपके क्वेश्चंस आएंगे डेटाबेस में से, तब आप क्या करोगे, आपका जो यूज़र है ये घूमता रहेगा, हो सकता है आपका डेटाबेस ही क्रैश हो जाए अगर मशीन अच्छी आपने नहीं यूज़ करी है तो कुछ भी हो सकता है। मतलब अगर आपने लोड ज़्यादा दे दिया उसको और उतना लोड झेल नहीं पा रहा आपका जो मशीन है, आपकी वर्चुअल मशीन है, तो आप लोग जो है थोड़ा सा दिक्कत में पड़ सकते हैं। इसलिए जे क्वेरी के जो प्लगइन्स हैं बहुत सारे, वो क्या करते हैं, सारे डेटा को पुल करके, मैं सारे प्लगइन्स की बात नहीं कर रहा हूँ, डेटा टेबल्स शायद करता है ऐसा काम। अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट डेटा टेबल्स को लगाते हो तो वो सारे के सारे जो आपके पोस्ट हैं उनको एक बार में डाउनलोड करेगा और इन सारे पोस्ट को एक बार डाउनलोड करके उसके बाद जावास्क्रिप्ट वेरिएबल में स्टोर करके और फिर आपको सिर्फ शुरू के दस, नेक्स्ट पे क्लिक करके अगले दस वो दिखाएगा।
पर क्योंकि यहाँ पर सारा डेटा डाउनलोड हो रहा है तो आप लोगों का जो यूआई है वो हैंग हो सकता है, तो इसलिए मे बी आपको कस्टम इम्प्लीमेंटेशन करना पड़ेगा। अब आप में से कई लोग कहोगे कि यार ये मैं कैसे करूँ, मुझे तो JavaScript नहीं आती, मुझे jQuery नहीं आती। तो मैंने jQuery का भी ट्यूटोरियल बनाया हुआ है, मैंने JavaScript का भी बनाया हुआ है। मेरी रिकमेंडेशन हमेशा ही रहती है कि आप लोग JavaScript से स्टार्ट करें। वो लोग जो कि already H T M L, C S S, P H P website बहुत अच्छी तरह बना रहे हैं और JavaScript में मास्टरी हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए मैंने ये JavaScript का कोर्स बनाया है जिसमें मैंने काफ़ी चीज़ें बता रखी हैं और मैंने एक JavaScript का वन वीडियो भी बना रखा है जिसको आप देख सकते हो, JavaScript in one video, और उसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी अगर आप JavaScript का वन वीडियो वो देखोगे तो। सो I hope कि आप लोगों को रिसोर्सेज तो मिल जाएंगी। ये सर्च बटन यूज़ करके आप देखो, अगर आप jQuery लिखोगे तो यहाँ पर देखो आप लोगों को ये मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने jQuery का जो ट्यूटोरियल है वो बना रखा है अच्छे से, इसको आप लोग देख लेना और इसकी मदद से आप लोग जो प्लगइन्स वगैरह हैं वो यूज़ कर पाएंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं jQuery का मैं प्लगइन यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ, मेरा एरर आ जाता है। उसका मतलब ये है कि आपकी बेसिक स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपको वीडियोस देखने की ज़रूरत है। JavaScript हो या jQuery हो, आपको चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी ना जब बेसिक्स, तो आप एरर देख के पता कर पाओगे कि क्या दिक्कत आ रही है और उसको सॉल्व कर पाओगे। कभी कभी तो बहुत छोटे छोटे एरर्स में लोग फंस जाते हैं, जैसे कि JavaScript फाइल उनकी होती है किसी फोल्डर के अंदर, इंक्लूड उनको करनी होती है, लेकिन वो करते हैं इंक्लूड ऐसे जैसे कि बाहर रखी हुई है। तो ये छोटे मोटे जो एरर हैं आएंगे अगर आप एक बिगिनर है तो, लेकिन आपका टैलेंट यही है कि आप बिगिनर से इंटरमीडिएट टू एडवांस में कितनी तेज़ी से जाते हैं, ये आपका टैलेंट है। आपको टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। एक और अगर मैं एनहांसमेंट की बात करूँ यहाँ पर, तो वो ये है कि जैसे मान लो एक क्वेश्चन मैंने खोला तो जो कमेंट्स हैं वो बहुत सारे हो जाएंगे टाइम के पास। अब कमेंट्स में पेजिनेशन अच्छा नहीं लगता क्योंकि पेजिनेशन आप करोगे कमेंट्स में तो शायद आप लोगों को लगे कि यार ये तो थोड़ा अजीब हो गया, नेक्स्ट करके कौन पेज रिलोड करे यार, तो लोग नहीं पढ़ेंगे कमेंट्स। आप लोगों ने कई जगह देखा होगा कि जब आप स्क्रॉल करते हैं और उसके बाद यहाँ पर लोड मोर का आता है ऑप्शन, क्लिक करो तो और बटन्स और कमेंट्स जो हैं वो लोड हो जाते हैं, फिर उस बटन पे क्लिक करो तो और कमेंट्स लोड हो जाते हैं। तो आप ये चीज़ इंप्लीमेंट कर सकते हो एक API बनाकर। PHP में आप एक जेसन API बना सकते हो और उस API में आप क्या कर सकते हो कि शुरू किए, जैसे मान लो आपने रिटर्न कर रहे हो आप लोग उस पेज में, जैसे मान लो मैंने API का नाम किया कमेंट, उसमें मैं थ्रेड आईडी ले रहा हूँ और वो मुझे जो है कमेंट्स दे दे रहा है और कमेंट्स का डेल्टा दे दे रहा है। What I mean by delta is, जैसे मान लो मैं 10 कमेंट बाय डिफ़ॉल्ट शो करता हूँ तो मुझे अगले 10 चाहिए, यानी 11 से स्टार्ट करके। तो मैं क्या करूँगा, उसको पेज नंबर भेज दूंगा कि कितने बैच मैंने ले लिए हैं कमेंट के। तो ये मेरा बैच 1 है, तो मैं batch is equal to two करूँगा तो मुझे 11 से लेके 20 तक देगा। फिर बैच is equal to three करूँगा तो 21 से लेके 30 तक देगा। और इस तरह से मैं क्या करूँगा, ये नंबर भेजता जाऊँगा बैकएंड में अपनी उस API को, और वो API मुझे सिर्फ वो 10 कमेंट दे देगी। तो अगले 10 मुझे चाहिए तो मैं फिर हिट करूँगा और मैंने कितने बैच मंगा लिए हैं उसको मैं यहाँ पर एक JavaScript वेरिएबल में स्टोर करके रखूँगा। लेकिन इसके लिए आपके JavaScript बेसिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग होने चाहिए और आपको JavaScript की ये playlist एक्सेस करनी पड़ेगी और इसको देखना पड़ेगा। और जो जो मैंने यहाँ पर करा रखी हैं चीज़ें आपको, जैसे कि मैंने नोट्स के प्रोजेक्ट बनवा रखे हैं और भी मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं, इसमें आपको वो सब जो है देखने पड़ेगा, टाइम थोड़ा सा बिताना पड़ेगा, तब आपको कुछ आ पाएगा, ठीक है। तो ये सारे अगर आप करना चाहते हो, मतलब इसको प्रोडक्शन में रख के, और इतना बड़ा आपका जो है लोड है, आपके सर्वर पे, आपकी इस वेबसाइट पे आने वाले हैं सच में सौ दो सौ बहुत यूज़र्स होते हैं, क्या इतने लोग यूज़ करेंगे इस प्रोडक्ट को? तब आपको इसको इन नज़रिए से देखना पड़ेगा। लेकिन अगर एक हॉबी प्रोजेक्ट, सीवी प्रोजेक्ट या सिर्फ अपनी गिटहब पे आप डाल रहे हो तो उसके लिए इतना काफ़ी है। और मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप ये सब चीज़ें भी कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। चलो जी ये तो हो गया। अब सर्च में तो जैसे मैंने मान लो इसको ही सर्च करना है पाई ऑडियो करके देखता हूँ, तो यहाँ पर देखो ये अनेबल टू इंस्टॉल पाई ऑडियो का ये जो सर्च रिजल्ट है वो आ गया और मैं इस पेज पर आ सकता हूँ। तो सर्च तो मैंने इंप्लीमेंट करके दिखाई दिया आप लोगों को, लेकिन अभी यहाँ पर आप लोगों को और भी कई चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके दिमाग में आ सकती हैं फीचर के तौर पे, तो वो सब चीज़ें जो है आप लोग यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कॉन्टैक्ट का ये जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं डेटाबेस में कैसे डालना है तो आपको आई जाएंगी, और JavaScript और ये सारी जो कैटेगरीज हैं अगर ये बहुत सारी हो जाती हैं कैटेगरीज तो इनकी भी टॉप मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप लिमिट कर सकते हैं इनको। एक सिंपल सा आप लोगों को लिमिट क्लॉज लगाना है अपनी सीक्वल क्वेरी में और ये भी हो जाएगा। ब्राउज क्वेश्चन में पेजिनेशन भी आप लोग लगा लोगे, और अबाउट में तो यार एक डिज़ाइनिंग का पेज लगाना है, बूटस्ट्रैप का मेरा देख लेना वन वीडियो, उसमें बता रखी है डिज़ाइनिंग, तो वो तो कर ही लोगे यार आप, उसमें इसकी तो मैं टेंशन ही नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। होम पेज पर अगर आऊँ तो मुझे यहाँ पर कोई उतना इन्हांसमेंट दिख नहीं रहा है, हालांकि करने को तो बहुत कुछ कर सकते हो आप लोग, उसकी तो कोई सीमा ही नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये प्रोजेक्ट मेरी एंड से डन है, लेकिन हम इसको रिविजिट कर सकते हैं, इसमें लॉग इन वाया गूगल लगा सकते हैं, काफ़ी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं इसके अंदर। तो अभी के लिए मेरे हिसाब से मैं मुझे इस प्रोजेक्ट को जो है यहीं पर रोक कर, और आप लोगों को I hope कि जिन लोगों का दिल टूट गया था कि यार मैंने बोला था कि अब इसके बाद और कॉन्सेप्ट्स देखेंगे, तो I hope मैंने दिल नहीं तोड़ा आपका। ये प्रोजेक्ट पे वापस मैं आऊँगा अगर आ, मुझे रिविजिट करना पड़ा तो, लेकिन आप लोग इस प्रोजेक्ट का अच्छा ध्यान रखना और अच्छे से इस पर जो है डेवलपमेंट करना। और यहाँ पर जितने भी सारे लिंक्स हैं मैं दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर। और सो गाइस I hope कि आप लोगों को अब और कॉन्सेप्ट्स का भी इंतज़ार होगा PHP में जो कि मुझे कवर करने हैं, और मुझे भी इस प्रोजेक्ट को इनफैक्ट इस कोर्स को पूरे बहुत ही शॉर्ट क्रिस्प और ऐसा रखना है कि एक लर्नर अगर आता है इस कोर्स में तो बहुत ज़्यादा लेंदी भी नहीं होना चाहिए उसके लिए, और उसको सारे concept at the same time आ भी जाने चाहिए। तो मैं यहाँ पर जो कंसर्न्स हैं HTML के, CSS के, वो सारे थोड़े से अलग करके चल रहा हूँ, और मैं सिर्फ PHP पे फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि पूरी वेब डेवलपमेंट बिगिनर के लिए एक playlist ऑलरेडी मैंने बना रखी है। सो I hope कि आप ये सब चीज़ों को जो है समझ गए होंगे और आने वाले टाइम में नए कॉन्सेप्ट्स को अच्छी तरह से पढ़ेंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आप लोग सपोर्ट करना चाहते हैं चैनल को तो यार ये जो playlist का लिंक है ना इसको डाल देना कहीं पर अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, कंपनी के, कॉलेज के, स्कूल के, और Facebook अगर आप यूज़ करते हैं तो वहाँ भी डाल सकते हो। I hope कि आप लोग वीडियोस जो है ज़रूर शेयर करोगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.